नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है पतंजली क्लासे जाजस्तान यूटूब चैनल में आज हम पार्ट टू पढ़ेंगे और पार्ट टू के अंदर भी 30 मेहत्पून प्रशनों का हम अध्यान करने वाले हैं जो कि राजस्तान के इतिहास से संब्ध रखते हैं ठीक है तो पहला क्यूशन हम करते हैं मोनोत नैन सी किसके दरबारी कभी थे देखो बहुत की अच्छा प्रसन है एकजाम में कई बार पूछा भी जा चुका है और आगे भी पूछा जाएगा ठीक है तो मोनोत नैन सी किसके दरबारी कभी थे जस्वन सिंग पर्थम जस्वन सिंग क्या किया था नेत्रत्व किया था बात किलियर हो गई धर्मत के युद्ध में साही सेना का क्या किया था इन्होंने नेत्रत्व किया था ये वही जस्वन्त सिंग है ठीक है बात किलियर हो गई और आपको दूसरी बात में बता देता हूँ कि धर्मत का युद्ध कब हुआ था बहुत important person है, तो यह हुआ था, 25 April 1658 को, ठीक है, मुनोत नैनसी जिसे क्या कहा जाता है, राजस्तान का अबूल फजल भी कहा जाता है, इन्होंने दो ग्रंथ लिखे थे, एक के तो विगत लिखी थी, मारवाड के मारवाड के परगनारी विगत, और यह वही मुनोत नैनसी हैं, जिन्होंने दूसरा लिखा था, मुनोत नैनसी री ख्यात, ठीक है, बात किलियर हो गई, इतनी बाते आपको याद रखनी थी, जस्वन सिंग, यह वही जस्वन सिंग है, जिनकी मौत पर किसने कहा था कि कोफर क दरवाजा तूट गया, यह आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर लिकतर बताएंगे कि किसने कहा था, ठीक है, दूसरा प्रसेन आपका दुर्गादास राठोड ने किस राजपूत, राजकुमार को औरंगजेव के चंगूल से बचाया था, देखे, बहुत यह अच्छा परसन है, दुर्गादास राठोड और इसके साथ ही इसका एक साथी ओर था, मुकंदास खीची, ठीक है, इन दोनों ने राजकुमार अजीत सिंग को बचाया था, किसको बचाया था, जाजकुमार अजीत सिंग को यह बचाये थे, ठीक है, बात किलियर हो गई, बात किलियर जस्वंत सिंग का क्या था मंतरी था बात केलियर हो गई और जस्वंत सिंग का बेटा कौन था अजीत सिंग था बात केलियर हो गई इसके साथ आपको याद रखना है कि दुर्गादास राठोड जिनोंने अजीत सिंग को बचाया अजीत सिंग ने उनका अपमान किया उनके अ सी जगह चले गए थे ये चीज भी आपको याद रखनी है तो वो गए थे अमर सिंग सेकेंड के पास चले गए थे बात किलियर हो गई नेक्स्ट प्रसन है दुर्गादास राठोड की छत्री कहां पर इसकीत है तो देखे दुर्गादास राठोड की जो चत्री है वो उज्जेन के अंदर है और उज्जेन में सिप्रा नदी के तठपर है बात किलियर हो गई सिप्रा नदी के तठपर इनकी क्या बनी हुई है चत्री बनी हुई है बात किलियर हो गई नेक्स्ट प्रसन पे चलते हैं विकानेर के किस राजपूत सासक को राजपूताने का करण कहा गया किसे कहा जाता है राजपूताने का करण तो वो कहा जाता है राई सिंग को किसको कहा जाता है राई सिंग को ओप्शन सीस का सही अंसर होगा राइट अंसर क्या होगा option C, इसका सही answer होगा next है, किसके सासनकाल में जोदपुर राज के खिजर लिगाउं में अमरता देवी के नित्रतों में 363 लोगों ने व्रक्षों की रक्षार्त बलिदान कर दिया था तो देखिए बहुत ही अच्छा परसन है चार option आपके सामने है अमर सिंग, माल देव, अबै सिंग और अजीत सिंग, इसका सही answer क्या होगा, जल्दी से बताईए जल्दी से comment box के अंदर लेकिए कि इसका सही answer क्यों सा होगा और इसका सही answer होगा, अबै सिंग, बात किलियर हो गई, और यहाँ पे क्या किया अमरता देवी अमरता देवी के नेतरतों में 363 लोगों ने ब्रक्सों पा लिपटकर अपनी जान दे दी, और एक मातर जो ब्रक्स मेला आयुजित किया जाता है, वो खेजरली जोदपुर के अंदर ही आयुजित किया जाता है, ये बात भी आपको याद रखनी है नेक्स्ट प्रसेन है आपका जोदपुर के किस सासक को बीम सिंग से उत्रादिकारी संगर्स के फस्चात राज गदी मिली, तो किस के बाद मिली देखो, सूर सिंग, गज सिंग, मान सिंग और अबै सिंग, चार ओप्शन आपके सामने है सूर सिंग, गज सिंग, मान सिंग और अबै सिंग, इसका सही ऑंसर क्या होगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर ज़िए इसका सही ऑंसर होगा, ओप्शन C, मान सिंग को मान सिंग नोंơi क्या किया था भीम सिंग से उत्रादिकारी संगर्स जो युद्ध करके और अपनी गद्धी को ले लिया था ठीक है बात किलियर हो गई next person है ये मानसिंग और भीमसिंग दोनों चचेरे थे आपको ये भी बात याद रखनी है आवल बावल की संदी किनके मद्धे हुई देखो बहुती अच्छा प्रसंद है ये exam में कई बार पूछा जाता है कि आवल बावल की संधी किन किन की मद्धे हुई तो राव जोदा जो की मारवाड से संबंध रखते थे और राणा कुम्बा जो की मेवाड से संबंध रखते थे कहने का मतलब हमें इसे ये भी कह सकते हैं कि मेवाड मारवाड के बीच की संधी भी मेवाड मारवाड संधी भी से कहा जाता है ठीक है बात किलियर हो गई अब ये किसने करवायती इसके अंदर मद्यस्ता निवायती जो हंसा बाई ने किसने निवायती अंसा बाई ने बात किल क्लियर हो गई ठीक है next बात राव जोधा का राजविसे कब किया गया option 4 आपके सामने 1438 1440 148 और 1460 इस वी में कब किया गया तो यह सही आंसर क्या होगा इसका सही आंसर होगा इसका option C इसका right answer होगा 148 में राव जोधा का क्या किया गया था राजविसे क्या गया था ठीक है next प्रसंद क्या है आपका राव जोधा ने अपनी किस पुत्री का विवहा मेवाड के सासक राणा कुमभा के पुत्र से किया था देखिए कौन सी थी वो राजकुमारी वो राजकुमारी थी स्रंगार देवी बात किलियर हो गई अब यहां प चीजों को कवर करेंगे लेकिन अभी के लिए आपको मैं बता देता हूं कि जोधपुर की जो इस्तापना करता थे ठीक है जोधपुर इस्तान के अंदर एक जगह है कौन सी है महरानगड ठीक है और इसी महरानगड जिसकी स्तापना चिडिया टूंक पर हुई ठीक है वो 1260 के अंदर और वो कहां पे महरांगर दुरुका निर्मान करके इन्होंने जोदपुर को बसा दिया राव जोदाने बात किलियर हो गई आगे देखे राणी सर्तालाब किसके द्वारा बनाये गया उप्सन ए है सोनगरी जानी चांदकूरी द्वारा दूसरा उप्सन है आपके सामने हाडी राणी जस्मा देवी द्वारा तीसरा उप्सन है राणी किसोरी देवी द्वारा और चोथा उप्सन है राणी पारवती सही आंसर क्या होगा इसका सही आंसर होगा इसका option number B ये हाडी रानी जस्मा देवी द्वारा अब हाडी रानी जस्मा देवी कौन थी तो ये कौन थी जोधा की पत्नी थी राव जोधा की क्या थी पत्नी थी बात के लियर हो गई इनकी क्या थी पत्नी थी नेक्स्ट प्रसेन है आपका अजमेर के हाकिम मलूखा के सेनापती गुडले खाने किसके सासन काल में 144 या 40 कौवारी कन्याओं का अपहरान किया ठीक है तो किसने किया था ये बात तो आपको किलियर हो गई कि किसने किया था तो ये किया था हाकिम मलूखा के सेनापती गुडल खाने ये बात आपको clear हो गई गुडले खाने क्या किया था कावारी कन्याओं का अप्रहन कर लिया था अब वो किसकी सासनकाल मा किया था तो बस समय सासनकाल दे सातल का किसका सातल को हो या फिर सातल सालदेु को हो बात एक ही है ठीक है और issue plucks में आज भी मारबाड के अंदर क्या मनाया जाता है एक गुडला तेओहार मनाया जाता है बात के लिए रोगई गुडला तेओहार मनाया जाता है ठीक है next person है खानबा के युद्ध में राना सांगा की सहायता किस मारबाड सासक द्वारा की गई थी देखो राव गागा राव दूदा राव सूजा राव मालदेव चार ओप्सन आपके सामने है ठीक है तो राव मालदेव तो वैसे ही कट जाएगा यहां से क्योंकि ओप्सन सही कौन सा होगा ए राव गागा ने हेल्प की थी लेकिन करने कौन गया था युद्ध के अंदर कौ जाता है हस्मत वाला सासक कहा जाता है next है मारवाड के सासक मालदेव का राज्य अविशेक की सिस्तान पर हुआ देखो बहुत ही अच्छा प्रसन है बहुत ही अच्छा प्रसन है कि मारवाड के सासक मालदेव का राज्य अविशेक कहां पर हुआ था देखो कहां पर हुआ था तो सोजत के अंदर हुआ था, क्योंकि उस वक्त, उस वक्त जोदपूर के हालात ठीक नहीं थे, इसी वज़े से आपका सोजत के अंदर इसका उप्शन सही होगा, सोजत के अंदर इसका राज्य अविशेक हुआ था, बात के लिएर हो गई, next person, किसी तियासकार ने मालदेव क भारत का महनपुरसार्थी राजकुमार कहा था, दो को बहुत ही अच्छा प्रसन है, मालदेव को महनपुरसार्थी राजकुमार किसी ने कहा था, तो ये बात आपको सभी को पता है, किसी ने कहा था, तो option 4 आपके सामने है, सही answer आपको क्लिक करना है, कौन सा करना है आपक option C बदायूनी इसका right answer है question number 15 मारबाड के सासव मालदेव नागोर के किस सासक को पराजित कर उस पर अधिकार कर लिया देखिए नागोर के अंदर और जालोर के अंदर दो बाते आपको याद रखने हैं इनके बारे में कि जो नागोर के अंदर किया था वो दोलत खान को हरा कर किया था बात किलियर हो गई और जालोर के अंदर सिकंदर खान को हरा कर किया था ठीक है बात किलियर हो गई इसके अलाबा मालदेव का एक जालोर का सासकता वीरम देव जिनोंने सेरसा सूरी की भी क्या की थी मदद की थी गिरी सुमेल के युद्ध में याद करना है आपको इन चीज़ें को रिलेट करनी है कि सेरसा युद्ध, सेरसा सूरी की इन्होंने क्या कीती? मदद कीती तो वीरम देव और सिकंदर खान दोनों ही इनके क्या थे? बहुती ज़्यादा कटर दुस्मन थे जालोर के किस साशक को प्राजित कर जालोर पर आधिकार कर लिया तो बात केलियर होगे इस सिकंदर खान ठीक है? नेक्स्ट परसेन आपका मारबार रियासत का सरवादिक विस्तार किस साशक के साशनकाल में हुआ था? तो देखो बहुती अच्छा परसेन है किस केक सासन काल में सरबादी के बिस्तार हुआ था तो option इसके चार आपके सामने है राव रनमल, राव जोधा, राव जस्वन सिंग और राव माल्देव राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा इसका माल्देव राव आंसर क्या होगा मालदे होगा चारण कवियों ने मारवाड के किसासक को हिंदु बादसाह के नाम से संबोधित किया देखिए बहुत अच्छा प्रसन है तो हिंदु बादसाह के नाम से संबोधित होने वाला कौन था तो ये होगा मालदे हो इसका सही आंसर क्या होगा मालदेव राइट ओप्शन राइट ओप्शन सी बात किलियर हो गई ठीक है तो चारण कवियों ने मारबाड के किसासक को हिंदू बाद सहा के नाम से संबोधित किया था तो राव मालदेव को किया था इसका कहने का मतलब ये एरर है इस जगे लिखा हुआ है किस सिस्तान पर हुई है तो ये हुआ था बादराजून सचियाई मालकोट गुरोज तो ये तो जंगल के अंदर जब गया था तो बादराजून की पाडियों के अंदर छुपाता जाके लेकिन ये गया कहा था मरत्यू कहाँ पर हुई लाश्ट में इनकी तो सचियाई के अंदर इसकी मरत्य हो गई थी नेक्स परसेन है रावचंदर सेन से संबंदित नहीं है हस्मत बाला सासक प्रताप का अगरगामी भूला विसरा राजा और इन में से कोई नहीं तो आप्चन इसका सही क्या होगा देखे ब बहुत ही अच्छा परसेन है कि रावचंदर सेन से संबंदित नहीं है देखो परताप का अगरगामी भी रावचंदर सेन को कहा जाता है भूला विसरा राजा भी से कहा जाता है इसके अलावा से एक नाम ओर दिया जाता है मारवाड का परताप क्या कहा जाता है मारवाड क को कहा जाता है असमत वाला सासक किसंगर राज का संस्तापक किसंग सिंग किस मारवाड सासक का पुत्र था तो किसका पुत्र था मोटा राजा उदै सिंग का ये पुत्र था बात किलियर हो गई मोटा राजा उदै सिंग का ये पुत्र था नेक्स्ट परसन है मतिरे की राड कब हुई तो मतिरे की राड कब हुई देखो बहुत ही अच्छा परसन है बहुत ही अच्छा परसन है तो 1644 का जाइट आंसर होगा करण सिंग और अमर सिंग राठोड के बीच में ये हुई बात किलियर हो गई अमर सिंग राठोड के बीच म हुई थी वो गाउं कौन सा था नागोर का तो वो गाउं था आपका खीलवा कौन सा गाउं था खीलवा बात किलियर होगी तो मतीरे की राड से आपसे इतना ही याद रखना है करण सिंग और अमर सिंग राठोड के मत्य में हुआ खीलवा गाउं के अंदर युद हुआ और कह मैंने आपको बता दिया कि धर्मत का युद्ध कब हुआ था तो 25 अप्रेल 1608 के अंदर हुआ था दारा सिको और और अरंगजीब के मद्दे और जो ये धर्मत का युद्ध था ठीक है ये धर्मत का युद्ध था ये कब हुआ था तो ये ये आपको याद रखना है कि 1608 के अ अपनी एहम भूमी का निभाई थी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, तो इसके बाद में, धर्मत युद के बाद में, औरंग जीम ने धर्मत का नाम क्या कर दिया गया, फत्याबाद कर दिया गया, क्या कर दिया गया था, फत्याबाद कर दिया गया था, नेक्स्ट आ नहीं है देखो ये भी बहुत अच्छा प्रसेन है तो प्रतम रचना कौन सी नहीं है देखो बासा भूशन ये तो है अप्रोक सिद्धान्त ये भी है जस्वन्त उद्योग प्रभोत चंद्रोदे आपको ग्याद कना है प्रभोत चंद्रोदे इनकी है तो जस्वन्त उद्यो इसका क्या होगा? राइट आंसर होगा. इसके अलावे इनकी दो ओरती जिनके नाम भी में आपको बता देता हूँ. एक तो था आनन्द विलास. क्या था? आनन्द विलास. एक तो थी आनन्द विलास और एक था अनभवु परकास. ये भी इनी की रचना थी. ठीक है? नेक्स्ट परसन पर चलते हैं. नेक्स्ट परसन क्या है आपका? जस्वन सिंग की छत्री कहां पर बनी हुई है? देखो ये भी बहुत इच्छा परसन है. जस्वन सिंग की छत्री कहां बनी हुई है? तो मंडो आगरा के इंदर ही इनकी क्या मनी हुई है? छत्री बनी हुई है देखो जमरूद, आगरा, औरंगाबाद, लाहोर, चार ओप्षन आपके सामने हैं, सही ओप्षन क्या होगा इसका, लाहोर इसका राइट अंसर होगा, ओप्षन नमबर डी इस राइट, ठीक है, नेक्स्ट प्रसन, मारवाड के सासक जस्वन सिंग के पुतर राजकुमार अजीत सिंग को मारवाड के सासक के रूपय माने तक किसने दीती, तो वह दीती, बादुर सा प्रथम ने दीती, क्सने दीती, कौन सा था मुगलबास सा, उस्ट आउं, बाधुर सा फश्ट था, ठीक है, next प्रसन आपका, जोधपुर की नूरजा, कि सितिहासकार दोारा, ग श्यामल दास ने क्या कहा था? कवी राजा श्यामल दास ने इसे जोधपुर toward the fifth sec Link के अदर माया कहा जाता है? तो option इसका सही कौन सा होगा ये आपको next video के इंदर आपको बता दिया जाएगा जब तक के लिए thank you so much मेरे साथ उनने के लिए आपका बहुत बहुत आबार